आज के सकड़ी में हम क्रांतिकारी स्वतंतरता सेनानी मानमेंद्र नाथ रोय को याद कर रही हैं, जिनका निधन 25 जन्वरी 1954 को हुआ था। जुड़े और बंकिम चंद्र चैटर जी तथा विवेका नंद के लेखन से प्रेरित हुए। बंगाल के विभाजन के बाद वो उग्रवादी राष्ट्रवादियों के संपर्क में आये और उन्हें और अरुबिंदो घोश की अनुशीलन समती से परिचित कर आया गया। अर्लिन से एक दूद कलकत्ता आया और उसने क्रांदेकारियों को जर्मनी की ओर से सैन तथा विट्य सहायता का आश्वासन दिया। इसके बाद रॉइक को जर्मन महवानिज्य दूद के साथ बातचीत के लिए बटाविया भेजा गया था। ये वैवस्था की गई थी कि ह हत्यारों और गुलाबारूत की खेब सुन्दरबंक्षित्र में पहुँचाए जाएगी। लेकिन हत्यार वहाँ नहीं पहुचे । मौनमेंद्र नाथ रॉइक वापस बटाविया गए और पाया कि जर्मन राजनाईकों से सहयो की कोई उमीद नहीं थी। उन्होंने हत्यारों के बिना भारत नहीं लोटने का संकलभ लिया। मौनमेंद्र संद्रनाथ रॉय ने भारत चीन, फिलिपीन्स, कोरिया, जापान और संयुक्त राज अमेरिका में क्रांतिकारियों से संपर्थ करने के अपने मिशन को आगे बढ़ाया। 1917 में जब अमरिका में पुलिस ने भारतिय क्रांतिकारियों को जर्मन जासुसों के रूप में घेरना शुरू किया, रॉय मैक्सिको चले गए। उन्होंने मौनरो सिध्धान्त की अमरिका की विदेश निते पर व्याख्यान दिये और लेख प्रकाशित किये, जिससे संसनी फ शियाई ब्यूरो का प्रभारी बनाया गया, जिसका मुख्याले ताशकंद में था। रॉय 1930 में भारत आये, तो उन्हें पकड़ लिया गया और तेश द्रोह का मुकदमा चलाया गया। आधार पर समिधान सभा बनाने और अर्व संचक समुदायूं तथा गशेत्रों की अधिकारों को मानेदा देने के लिए गैर पार्टी आधार पर चुनाव कराने की हिमायत की। उन्होंन सत्ता के पूर्ण विकेंद्री करण और भरस्टाचार की रोक थाम की भी हिमायत की आज हम क्रांतिकारी स्वतंतरता सेनाने अनंत सिंग को भी याद कर रहे हैं जिनके 25 जनवरी 1989 को मृत्य हो गई थी। वे चटगाओ शस्त्रागार की क्रांतिकारी चापे मारी के अग्रणी प्रतिभागियों में से एक थे। अनंत सिंग का जन्म एक दिसंबर 1903 को चटगाओ में हुआ था। वे स्कूल में ही थे जब उनका परिचय मास्टरदा सूरे सेन से हुआ। अनंत सिंग ने पढ़ाई छोड़ दी और जल्दी सूरे सेन के सबसे खरीबी सहयोग्यों में से एक बन गये। अनंत सिंग की संगठनात्मक कुशाकरता और प्रभावीन योजन से चटगाओं शस्त्रागार की चापे मारी में बहुत सहायता मिली। जब उन्होंने और उनके समूह ने इस घटना में चटगाओं पर नियंत्रण खो दिया। तब उसके बाद उन्होंने चंदन नगर के फ्रांसेसी क्षेत्र में शरण ली। लेकिन अपने साथियों पर मुकदमे और यातना की खबर सुनकर कोलकता में पुलिस आयुक्त के सामने आत्मसमर्पन कर दिया। 1946 में उन्हें आजाद कर दिया गया।